एमसीसी ने जो सेकेंड राउंड में सीट्स वैकेंट रह गए थे उनका लिस्ट जारी कर दिया है। उन सभी सीट्स पे अब मॉपअप राउंड में काउंसलिंग किया जाएगा। कंप्लीट डिटेल आप सभी को बताने वाला हूं किस कैटेगरी में कितने सीट्स अभी वैकेंट है और टोटल कितने सीट्स वैकेंट है, कितना एक्सपेक्टेड मॉपअप राउंड में CUTOFF जा सकता है। अभी बहुत सीट्स वैकेंट अभी भी अवेलेबल हैं, आप सभी अच्छे से चॉइस फिल करें, पार्टिसिपेट जरूर करें। सबसे पहले जनरल कैटेगरी में 876 सीट्स वैकेंट है एमबीबीएस का, 167 EWS, OBC 560, SC 278 और 108 एसटी। यहाँ पे देखें PWD general 62, EWS PWD 13, OBC PWD 36, 29 SC PWD और एसटी पीडब्ल्यूडी 23। टोटल जो सीट्स वैकेंट है 2152। अभी इतना सीट्स वैकेंट है, अभी बहुत सीट वैकेंट है, ठीक है। आप सभी पार्टिसिपेट करें। मेरे अकॉर्डिंग मेरे अकॉर्डिंग जस्ट एक्सपेक्टेड में अगर लगाऊं तो इन तीनों कैटेगरी में मिनिमम कम से कम फोर मार्क्स जरूर डाउन जाएगा सेकेंड राउंड के कंपेयर में। जो सेकेंड राउंड में गया था उससे चार मार्क्स तो जरूर कम जाएंगे या इससे ज़्यादा भी जा सकते हैं, मेरा अपना अनुमान है। और एससी और एसटी कैटेगरी में हो सकता है कि सिक्स मार्क्स, सेवन मार्क्स या टेन मार्क्स का भी डिफरेंस आ सकता है, क्योंकि एससी और एसटी में फ्लक्चुएशन ज़्यादा देखने को मिलता है। बाकी इन मतलब ये पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के अंदर आते हैं, इनमें तो और भी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करें, क्या पता हो सकता है कि सिक्स मार्क्स का भी डिफरेंस देखने को मिल जाए। देखो जस्ट अनप्रिडिक्टेबल है, तो इसमें आप सभी बस पार्टिसिपेट करें। और काफ़ी ज़्यादा सीट्स वैकेंट है, जो एक्सपेक्टेशन हम लोग कर रहे थे उतना ही है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही सीट्स है अभी वैकेंट। तो आप सभी पार्टिसिपेट करें। और आ, मैंने चॉइस फिलिंग के रिगार्डिंग telegram पे पीडीएफ डाल दिया है, वहां से अपना चॉइस फिल बनाएं, या आपने सिर्फ सेकंड राउंड बनाया था चॉइस फिलिंग या फर्स्ट राउंड में, उसी के आधार पर थोड़ा बहुत चेंज करके आप सब भी डाल सकते हैं चॉइस फिलिंग। एक्स्ट्रा राउंड में आपको ना चॉइस फिलिंग का मौका दिया जाएगा और ना ही रजिस्ट्रेशन करने का, तो आप सभी देख लेंगे, जो भी करना है मॉपअप में कर लें आप लोग, ठीक है। मॉपअप में अगर सीट अलॉट नहीं होता है तो आप एक्स्ट्रा राउंड में इसी के आधार पर आप सब भी जाएंगे। I think आप सभी को समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।